Hello friends, Meena cooks में आपका स्वागत है। बनाने जा रहे हैं मसाला खिचड़ी। मसाला खिचड़ी बनाना एकदम simple और आसान है। तो आइए आज हम मसाला खिचड़ी और उसके साथ में कढ़ी भी बनाएंगे। रात के खाने के लिए एक अच्छा ऑप्शन है और ये लाइट और हेल्दी recipe है। पहले हम मसाला खिचड़ी बनाने के लिए हमें क्या लगेगा ये देख लेते हैं। ये मैंने चावल लिया है, इस कप से मैंने मेजर करके लिया है। ये 1 1/4 कप मैंने चावल लिया है और इसी कप से मैंने 3/4 कप तुअर की दाल ली है। तुअर की दाल को अरहर की दाल भी बोला जाता है। इसके साथ में हमें लगेगा ये मीडियम साइज़ का प्याज हमने लिया है, एक मीडियम साइज़ का गाजर हमने लिया है, 1/4 कप हमने मटर लिए है ग्रीन पीस, ये मीडियम साइज़ का हमने आलू लिया है, ये एक मुट्ठी हमने पीनट लिया है और कुछ हमने करी लीव्स लिए हैं। ये हाफ टी स्पून हमने राई और हाफ टी स्पून ज़ीरा लिया है, 1/4 टीस्पून हमने हींग लिया है, एसाफोटिडा। ये मसाले कुछ हम इसमें यूज़ करेंगे, जिसमें 1 टेबलस्पून हमने गरम मसाला लिया है, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर है, 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर है। नमक हम स्वाद अनुसार लेंगे, जो मैंने 1 टेबलस्पून लिया है। ये कुछ और चीज़ें हमें लगेगी, जिसमें हमने 2 टेबलस्पून ड्राई खोबरा लिया है, कोकोनट, ये 7-8 हमने लहसुन की कलियाँ ली है, 1-1.5 इंच का हमने अदरक का पीस लिया है और एक बड़ा चम्मच हमने कोरिएंडर लीव्स लिए हैं। ऑयल हमें लगेगा इसे बनाने के लिए और पानी हमने ले लिया है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं मसाला खिचड़ी। आइए फ्रेंड्स, अभी मिक्सी की जार में हम ये ड्राई खोबरा, जिंजर, गार्लिक और कोरिएंडर लीव्स ये सब डाल के ग्राइंड कर लेते हैं। आइए फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम ऑन करके हमने कुकर रख लिया है और उसमें 3 टेबलस्पून हमने ऑयल डाल लिया। ऑयल हमारा थोड़ा गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें ये राई और ज़ीरा डाल लेते हैं, उसे क्रैकल होने देते हैं। हमारी राई क्रैकल हो रही है तो अभी इसमें हम ये हींग डालेंगे और साथ में ही करी लीव्स हमने डाले हैं। ये पीनट हम इसमें डाल रहे हैं पहले, और 1-1.5 मिनट पीनट को भूनने के बाद अभी हम इसमें ये प्याज डालेंगे। सभी सब्जियों को हमने डाल लिया है।
अभी इसमें जो मसाला हमने मिक्सी के जार में से निकाला था, ड्राई कोकोनट, जिंजर गार्लिक और कोरिएंडर लीव्स, ये इसमें ऐड कर लेते हैं। अभी हमारे सब मसाले और सब्जियां भी अच्छे से भून के हो गई है, तो ये बाकी की चीज़ें हम इसमें ऐड करते हैं। गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और नमक, ये हम इसमें ऐड कर लेते हैं। दाल और चावल को हमने 3-4 बार अच्छे से वॉश करके लिया है। अभी हम ये इसमें ऐड करेंगे। 2 कप हमारे दाल और चावल दोनों मिलके हैं। आप तुअर दाल के बजाय मूंग दाल का भी यूज़ कर सकते हो या मिक्स दाल का भी यूज़ कर सकते हो। अभी 2-3 मिनट हम दाल, चावल और सब्जी को मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी मैं ये इसे 3.75 कप, मतलब 3 3/4 कप मैं पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने 3/4 कप लिया है। फिर वापस से मैं एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और गैस का फ्लेम हम बड़ा कर लेंगे। खिचड़ी को उबाल आने के बाद हम इसे ढक्कन लगाएंगे और 3 सीटियाँ हम लेंगे। ये हमने 3 सीटियाँ करके गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया है। पहले हमने 1 सीटी तक गैस का फ्लेम बड़ा रखा था, उसके बाद में हमने स्लो पे 2 सीटियाँ ली है। तो हमारी मसाला खिचड़ी बन चुकी है। आइए फ्रेंड्स, मसाला खिचड़ी के साथ अभी हम कढ़ी बनाते हैं। ये 1 कप मैंने दही लिया है। इसमें हम ये 3 टेबलस्पून बेसन डालेंगे, बेसन का आटा। हमारे घर में मीठी कढ़ी हम लेते हैं, इसलिए मैंने ये 3 टेबलस्पून शक्कर लिया है। अगर आप कम लेते हो तो आप आपके हिसाब से उसमें शक्कर एडजस्ट कीजिए, और अगर आपको शक्कर पसंद नहीं है मीठी कढ़ी तो आप शक्कर स्किप भी कर सकते हो। तो मैं ये 3 टेबलस्पून शक्कर इसमें डाल लेती हूँ और साथ में ही हम स्वादानुसार इसमें नमक डालेंगे, जो मैंने 1 टीस्पून डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करती हूँ। फिर मैं इसे ब्लेंडर से ब्लेंड करके लेती हूँ। थोड़ा पानी डालती हूँ मैं इसे ब्लेंड करते वक्त। अभी हम ब्लेंडर से इसे ब्लेंड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कीजिए। ये देखिए कितना अच्छा हमारा कढ़ी का बैटर बना है। जो हमने बेसन डाला था उसके लम्स इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो आइए अभी हम इसे तड़का देते हैं। कढ़ी को हम घी में बनाने वाले हैं। ये मैंने 1 टेबलस्पून घी डाल लिया है। फिर हम इसमें ये राई और थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे। राई हमारी क्रैकल होने लगी है। इसमें हम 1/8 चम्मच हींग डालेंगे, ऐसा फोटिडा। साथ में ये कुछ करी लीव्स है और 2 हमने हरी मिर्चें ली है। गैस का फ्लेम हमने धीरे ही रखा है। इसके साथ में ही ये हमने 3 ऐसे राउंड मिर्ची ली है और 1/4 टीस्पून हमने मेथी दाना लिया है। सभी चीज़ें अच्छे से भूनने के बाद तुरंत हम इसमें ये जो हमने घोल बना के लिया था, दही, बेसन और शक्कर और नमक का, ये इसमें ऐड करेंगे। अभी हम 5 मिनट के लिए कढ़ी को अच्छे से उबलने देंगे। इसमें हमने जो आटा डाला है बेसन, उसको थोड़ा सा पकने में टाइम जो लगेगा 4-5 मिनट, उतना हम उसको उबालेंगे। साथ में ही हम थोड़ी सी धनिया पत्ती इसमें ऐड कर लेते हैं। ये हमारे कढ़ी को अच्छा उबाल आ चुका है। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर लेते हैं और सर्विंग बाउल में इसे निकाल लेते हैं। ये कुकर का ढक्कन अभी हम खोल लेते हैं। ये देखिए प्रेशर निकल चुका है और हमारी खिचड़ी कितनी अच्छी बनी है आप देख सकते हो। और ये बहुत खिली खिली भी बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए। अभी मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। ये मेरी मसाला खिचड़ी और कढ़ी बनके तैयार हो चुकी है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए, उससे मेरी रेसिपी आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो फिर मिलते हैं किसी नए और tasty recipe के साथ। तब तक के लिए good bye and thank you.